जय हिंद। सबसे पहले उन सभी छात्र को, उन सभी स्टूडेंट को बहुत बहुत बधाई जो bpsc67 की मुख्य परीक्षा में शामिल हो रहे हैं। दोस्तों आप लोग अच्छे से पेपर करो और इस बार सिलेक्शन ले लो। तो दोस्तों अगर बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन से रिलेटेड एक नोटिस अपडेट की गई है bpsc की ऑफिशियल साइट पे। तो उस इंस्ट्रक्शंस को मैं लेकर आया हूँ दोस्तों। तो इन इंस्ट्रक्शंस को आप लोग जरूर पढ़ लें। मैं इस पीडीएफ को सेंड कर दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे और जो ऑफिशियल लिंक है दोस्तों वो मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप लोग B P S C dot B I H dot nic dot in की ऑफिशियल साइट पर जाके इसे चेक कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा आप लोगों को बता दूं दोस्तों इस नोटिस के बारे में। इस नोटिस में बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं दोस्तों, जो आप लोगों को फॉलो करना है bpsc67 की मुख्य परीक्षा में। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे ऐसे मित्र होते हैं जो आ, कुछ इंस्ट्रक्शन को फॉलो नहीं करते हैं और उसकी वजह से उस, उनकी अभ्यर्थी रद्द कर दी जाती है, उनका जो पेपर है वो रद्द कर दिया जाता है। तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि अगर आप इतनी मेहनत से प्रारंभिक परीक्षा क्वालिफाई करके mains के लिए जा रहे हो दोस्तों, तो आप इन छोटी मोटी गलतियों को बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों आगे अगर बात करें तो इसमें कुछ जो इंपॉर्टेंट चीज़ दी गई है वो मैं आप लोगों को बता दूं कि आपको जो है दोस्तों जो भी इंस्ट्रक्शंस दिए गए, चाहे वो एडमिट कार्ड हो या फिर आपको जब आंसर शीट मिलती है उसमें भी फ्रंट पेज पे दिया जाता है दोस्तों, तो उन सब चीज़ों को अच्छे से देख लेना है। उसके बाद अगर बात करें दोस्तों तो आपको जो पेन है, जी दोस्तों पेन जो है वो मल्टी कलर्स के यूज करने नहीं है। हाईलाइट के लिए आपको किसी भी तरह के ग्लिटर हो या फिर जेल पेन हो, इन सब चीज़ों का बिल्कुल भी यूज नहीं करना दोस्तों। एक ही कलर के जो पेन है वो भी बॉल पेन आपको यूज करना है, चाहे वो ब्लू हो या फिर ब्लैक हो दोस्तों। और अगर आप बीच में पेन चेंज कर रहे हो, जैसे अगर आप ब्लू पेन से लिख रहे हो और आपकी जो रिफिल है वो ख़त्म हो जाती है और आप अगर ब्लैक पेन यूज कर रहे हो दोस्तों, तो आपको जो वहाँ के इन्विजिलेटर है उनसे पूछ लेना, उनसे परमिशन ले लेना। तो इस तरह से आप यूज कर सकते हो। बाकी आपको रेड, ग्रीन या फिर अदर पेन यूज नहीं करना है। या अगर ब्लू ब्लैक भी यूज कर रहे हो दोस्तों तो ऐसा नहीं कि पहले दस लाइन जो है आप ब्लू से लिख दिए, फिर दस लाइन ब्लैक से, फिर दस लाइन ब्लू से, तो ऐसा भी बिल्कुल भी नहीं करना है। आपके जो पेपर है दोस्तों उसे रद्द कर दिया जाएगा। तो इन सब चीज़ों को इसमें ऐड किया गया दोस्तों, इस इंस्ट्रक्शंस में ये सब चीज़ें दी गई और भी बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। जो भी इसमें महत्वपूर्ण चीज़ें दी गई है दोस्तों आप उसे देख सकते हो। एक बार ज़रूर इसे आप पढ़ लें दोस्तों। ऐसा नहीं कि आपको हर चीज़ पता है, बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो नए होंगे दोस्तों, जो फर्स्ट टाइम bpsc की जो मुख्य परीक्षा वो दे रहे हो दोस्तों। तो इन सब चीज़ों को आप लोग को अच्छे से जान लेना। आप जैसे यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि सॉरी, थैंक यू या फिर पैसे भी नहीं देने हैं, ऐसा नहीं कि आंसर शीट में आप पैसे डाल दो दोस्तों। तो इन सब चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं करना दोस्तों। तो यही सब चीज़ें यहाँ पे देखिए दिया गया। ये सब जो सिंबल है ये सब भी आपको वहाँ पे मार्क नहीं करना है, कुछ लिखना नहीं है ऐसा। तो ये सब चीज़ें हैं दोस्तों जो इम्पोर्टेंट हैं, आप लोग ज़रूर इस नोटिस को एक बार देख लें और उसके बाद ही परीक्षा हॉल में जाएँ दोस्तों। ओके दोस्तों, तभी के लिए बस इतना ही। आई होप यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा होगा। एक बार फिर से मैं आप सबको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देता हूं आपके आगे भविष्य के लिए। थैंक यू दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।